और time value of money में प्रेजेंट वैल्यू है और फ्यूचर वैल्यू है। आपके प्रेजेंट वैल्यू के दो फॉर्मूले बताए थे सर, या तो आपको एन्युटी फैक्टर से निकालना पड़ सकता है या विदाउट एन्युटी। अगर आपका विदाउट एन्युटी है तो आपका प्रेजेंट वैल्यू होगा future value PVF R N. Last class में पीवीएफ का भी वैल्यू निकालना सीख लिया था। अगर आपका प्रेजेंट वैल्यू एन्युटी है तो यहाँ पे हो जाएगा पीवीएएफ। एएफ में क्या होता है, आपका एक्यूमुलेटेड होता है, जो जीटी वाला लास्ट क्लास में किया था। अगर आपको निकालना हुआ फ्यूचर वैल्यू तो पीवीसी सीवीएफ हो जाता है। सीवीएफ के अंदर बताया था स्क्वायर करना बार बार। और अगर एन्युटी हुआ, मंथली इंस्टॉलमेंट हुआ, तो ऐसे सिचुएशन में होता है वन माइनस में वन प्लस आर की power N divided by R. तो इससे रिलेटेड आज हम एक क्वेश्चन देखते हैं। जितना देखा था हमने फटाफट से क्वेश्चन देख लेते हैं। तो कुछ अब पास्ट एग्जाम के क्वेश्चन कर लेते हैं। चलिए एक आपके सामने क्वेश्चन है। सवाल देखिए क्या कहता है, क्वेश्चन में क्या कहता है कि mister X want go a wood tour, यानी एक्स चाहता है कि हम एक टूर पे जाएँगे। आपके टेन ईयर का फर्स्ट क्वेश्चन है ये। This tour expected to cost him seven lakh, यानी ये दस साल के बाद, दस साल के बाद, यानी एक टाइमलाइन देख लेते हैं और टाइमलाइन के हिसाब से देखा जाए तो दस साल के बाद आप यहाँ पे स्टैंड करते हो और आपको जाना टूर यहाँ पे है और इस दिन आपको चाहिए टूर पे घूमने के लिए सात लाख रुपए। नाउ आप चाहते हो कि how much should be save annually per year have sum of seven lakh. तो कहता है कि हर साल बताओ मैं कितने कितने पैसे जमा करूँ कि मेरा दस साल बाद कितने हो जाए, सात लाख। यानी हम जानना चाहते हैं कौन सा वैल्यू, यानी फ्यूचर वैल्यू सात लाख है, लेकिन फ्यूचर वैल्यू में हम कितने कितने रुपए जमा करेंगे जो कि फ्यूचर में हम पहुँच जाए सात लाख के बराबर। और वो भी क्या है, एक एनुअल इंस्टॉलमेंट है एक तरीके से। सर अगर एनुअल इंस्टॉलमेंट है तो that is इसका मतलब आपका हो गया एन्युटी। तो आप सबसे पहले देखिए, आप यहाँ पे बोलता है कि अगर आपका रेट टेन हो और ट्वेल्व हो तो बताइए। तो एनुअल एन्युटी का है, फ्यूचर वैल्यू पता करना है, तो इसके अंदर दो हमने फॉर्मूला लिखा था, दूसरा लगेगा। फॉर्मूला क्या कहता था इसका? सर कहता है future value is equal to present value into में क्या था, सी वी ए एफ और आर की power N. Sir C V A F R की पावर एन क्या था, वन माइनस में बताइए वन प्लस आर की power N divided by R. तो ये मैंने अभी फॉर्मूला भी बताया है, पहले आप ये डिसाइड करिए कि आपको पता चला या नहीं पता चला कि कौन सा फॉर्मूला। देखिए फ्यूचर वैल्यू निकालने का एन्युटी फैक्टर का ये था और सी वी ए एफ, हालाँकि आपको ये टेबल भी गिवन होता है तो टेबल से रेदर देन हम कैलकुलेटर पे सॉल्व कर लें तो ज़्यादा बेटर है। टेबल क्या पता एग्जाम में मिले और क्या पता ना मिले। तो बताइए यहाँ तक क्लियर है? चलिए अप्लाई करते हैं, फटाफट से निकालते हैं। आठ दस ही क्वेश्चन है, ज़्यादा क्वेश्चन है भी नहीं इसके। चलिए एन्युटी, अच्छा हाँ, क्वेश्चन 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 ये रहा। केस नंबर वन, अगर हमारा टेन परसेंट पर एनम हुआ तो रिजल्ट क्या आएगा? टेन परसेंट पर एनम में रिजल्ट आएगा हमारा, हमारा फ्यूचर वैल्यू हमें पता है, फॉर्मूला मैं डायरेक्ट अप्लाई कर रहा हूं, फ्यूचर वैल्यू पता है हमें कितना चाहिए। अरे मैंने यहां थोड़ा सा एरर कर दिया, यहां एन्युटी आ जाएगा, मैंने प्रेजेंट वैल्यू गलत लिख दिया, एन्युटी। और एन्युटी वैल्यू आपको पता नहीं है और यही निकालना है आपको। अब देखिए फॉर्मूला अप्लाई करिए, वन माइनस में वन प्लस आर की पावर एन, कितने हैं एन आपके और आर कितने हैं सर आपके? आर क्वेश्चन में है हमारा दस परसेंट यानी दस बटे में सौ, इसकी पावर एन का मतलब क्या होगा आपका टेन, और इसको डिवाइड आर करेंगे। तो सॉल्व करने का तरीका मैं कैलकुलेटर पे बता भी देता हूं, सिंपली बहुत इजीली हो जाएगा। हम क्या करेंगे, सबसे पहले आपका वन अगर हम देखें यहाँ पे सॉल्व करने का तरीका तो वन प्लस कितना हो जाएगा ये, अगर देखा जाए तो मैं इसको लिख सकता हूँ फर्दर वन माइनस में वन प्लस जीरो पॉइंट वन की पावर टेन और डिवाइडेड बाय जीरो पॉइंट वन, यही होगा। पहले हम अपर वैल्यू को सॉल्व कर लेते हैं जो भी गिवन है। सर ऊपर अगर मैं करूं तो वन पॉइंट वन दस बार करना है, ये पहली बार में कितनी बार आया, दूसरे साल की, तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस, टू पॉइंट फाइव नाइन समथिंग आ गया। यानी अगर मैंने ऊपर ऊपर के हिस्से को सॉल्व किया ना, आप भी कैलकुलेटर निकाल लीजिए और कैलकुलेटर पे करिए, अगर ऊपर ऊपर हिस्से को सॉल्व किया ना तो आएगा टू पॉइंट फाइव नाइन समथिंग आएगा, मैं लिख नहीं रहा, डिवाइड कर दीजिए उसी टाइम पॉइंट वन से, पॉइंट वन से, अरे नहीं नहीं पहले डिवाइड नहीं करना, पहले माइनस करना होगा। नहीं ये इसके पूरे, देखो पहले इसको सॉल्व करना है और लास्ट में डिवाइड करना है, पहले अपर सॉल्व करो, ये ऐसे है, ठीक है। तो माइनस में one divided by point one, तो सर ये आता है पंद्रह पॉइंट तिरानवे का, तो ये आ जाएगा हमारा सात lakh is equal to annuity, और एन्यूटी के इंटू कर देंगे फिफ्टीन पॉइंट नाइन थ्री। सर अब एन्यूटी वैल्यू चाहिए तो इसको इससे डिवाइड कर देंगे, तो एन्यूटी सात लाख डिवाइडेड बाय fifteen point nine three, सात लाख divided by fifteen point nine three, that is आ गया हमारा तिरतालीस हजार नौ चार दो। अभी किसी को डाउट है फर्स्ट केस में तो कोई दिक्कत नहीं, बच्चों ने निकाल के भी दिखा दिया बारह परसेंट का सर चालीस हजार आएगा, बारह परसेंट से चालीस हजार आएगा। मैं ट्वेल्व परसेंट का इधर कर दूं, कैसे आएगा माइनस में? आप इस वाले हिस्से को सॉल्व करेंगे, उसमें से एक माइनस करेंगे तो माइनस कैसे आएगा? मैं पहले इसको तो सॉल्व करो, इसको क्या कह रहे हो? मैं इस थोड़ा फॉर्मूले को आप ना कंफ्यूज कर रहे हो, मैं फॉर्मूले को सही से लिख देता हूं, आपने पिछली क्लास नोट नहीं किया लगता है, या मैं इसको ऐसा करता हूं, बच्चे कह रहे हैं माइनस में आएगा, माइनस वन इधर डाल दें, अब ठीक है, अब ठीक है। क्या किसका कह रहे हो आप? आप मुझे बताओ माइनस का पहले बताओ क्या चक्कर आ रहा है।
अरे आप समझे नहीं, मुझे माइनस में डिजिट नहीं लाना, मुझे पॉजिटिव डिजिट लेके आना है। इनटू नहीं होगा ना यार, आप सब अपना दिमाग लगा रहे हो। मैं लो इस फॉर्मूले को अप्लाई करता हूं, 1.1 की पावर एन सिंपल 1, अब इधर देख लो, इधर देख लो, 1 प्लस में 0.1 की पावर एन माइनस 1। अब ठीक है, अब ठीक है। अब इसको होल को आप जब करोगे ना, इसको सॉल्व करने के बाद, क्योंकि मैं कैलकुलेटर पे वैल्यू निकाल रहा हूं, आप मैथमेटिकल चल रहे हो कि पहले डिवाइड होना चाहिए, बोर्ड मास नहीं लगेगा यहाँ पे, या तो आपको टेबल देखना होगा या कैलकुलेटर पे, उसके बाद जो आंसर आए देन आप इसको आर से डिवाइड कर दीजिए। इसको एक इधर कर देते हैं, क्या दिक्कत है, कैसे माइनस वन हो जाएगा, कैसे हो जाएगा माइनस में? हाँ तब ठीक हो गया ना। अरे माइनस वन तो करना ही, पहले कैलकुलेटर पे डिजिट सॉल्व करो आप। करा सॉल्व, क्या आया, ये वाला हिस्सा आ गया टू पॉइंट जो भी आ गया। अब माइनस वन करोगे तो माइनस में कैसे आएगा? अरे वो माइनस एक इंडिविजुअली अलग सेपरेट चलता है जब हम कैलकुलेटर पे करते हैं पूरा, जब हम उसको सॉल्व कर लेते हैं ना, पहले हम माइनस कर देते हैं उसको जो भी डिजिट आता है। आप ऐसे लिख लो, कोई दिक्कत नहीं है। मैं सिर्फ कैलकुलेशन बता रहा हूं कैलकुलेटर पे। कैलकुलेटर पे क्या करोगे, वन प्लस, अब लास्ट क्लास में भी किया तो था आपने, क्यों नहीं किया था? प्रेजेंट वैल्यू सीखा था पक्का? मुझे लग रहा है एक क्वेश्चन किया था हमने। चलिए आप यहां पे भी कंफ्यूज नहीं होना, फिर इसको भी बदल दूं फिर।
ये लो सीवीएफ मैं कैलकुलेटर पे, सिंपल सी बात है, वन प्लस आर की पावर एन माइनस वन, फिर स्टेप नंबर टू करोगे, आर से डिवाइड करना है, बस खत्म कहानी। अब ठीक है, पहले स्टेप आपको ये चीजें देखो, जैसे मैं बता रहा हूं आपको आ, आपका फ्यूचर वैल्यू निकालने के लिए, तो उसमें ऐसा थोड़ी थोड़ी कोई लॉजिक, मैंने कैलकुलेटर कैलकुलेटर पे किया, आपको कैलकुलेटर एक बार भी खत्म नहीं करना, मतलब इरेज नहीं करना। देखो कैसे करते हैं, एक बार देख भी लो आप। सर जैसे वन पॉइंट वन है, क्योंकि सारा वैल्यू कैलकुलेटर में ही जाएगा, ये इनटू दो बार हो गया, ये दस बार जाना है, तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस, सीधा मैं माइनस वन प्रेस कर दूंगा और डिवाइड कर दूंगा पॉइंट वन, तो सीधा आ जाएगा वैल्यू। यानी जो बच्चा देख देख के कर रहा है ना, फॉर्मूला आप लिख दो, आपको फॉर्मूला एग्जाम में क्या लिख के आओगे, ये फॉर्मूला एग्जाम में ऐसा कोई फॉर्मूला है ही नहीं। आपको तो एग्जाम में लिख के क्या आना है सर, एग्जाम में ये लिख के आना है सीवीएफ। अब सीवीएफ का आपको टेबल मिल जाएगा, अगर सीवीएफ का टेबल मिलेगा, टेबल से वैल्यू पुट करिए, आंसर निकालिए, दैट्स इट, बात खत्म। अगर आप टेबल नहीं मिला, उसके लिए मैंने बताया कि इस स्टेप से कैलकुलेटर पे सॉल्व किया जा सकता है, आप उसको बिल्कुल मैथमेटिकल में मत लो उसको, ठीक है ना। तो यही था यहाँ पे, कहाँ गया कहाँ गया, चलिए बारह परसेंट का बताइए क्या आएगा। बारह परसेंट में अगर जाएंगे तो क्या होगा, सात लाख, सात lakh is equal to annuity A कर देता हूं, और यहां पे मैं सीधा वैल्यू लिख रहा हूं। अब बारह परसेंट का क्या होगा, one point one two into दस बार करना है, एक दो तीन चार पांच छह सात आठ नौ दस minus one divided by point one two, twenty, twenty point six five. तो क्या आएगा सर, एक बार चेक करिए, सेवनटीन फाइव फोर आ रहा है। इसको सॉल्व करने के बाद कर लिया seventeen point five four sir, seventeen point five four, तो ए क्या आ जाएगा, सात लाख डिवाइडेड बाय सर ये आ जाएगा उनतालीस, हाँ समथिंग चालीस हजार के आसपास आ जाएगा। ठीक है, क्लियर। तो आपके एग्जाम में कहीं आप थोड़ा भी कंफ्यूज नहीं होना, जब आपके एग्जाम में सवाल आएगा तो फॉर्मूले जो मैं कैलकुलेटर पे जो डिजिट करने के लिए बता रहा हूँ उसको कैलकुलेटर पे बिल्कुल नहीं करना। आप कैलकुलेटर पे तो करना है लेकिन वहाँ शो नहीं करना कि हम ऐसे कर रहे हैं, क्योंकि इसके लिए आपको प्रॉपर टेबल दिया जाता है। कई बार होता है कि जब आप एग्जाम में जाते हो ना तो एग्जामिनर कभी भी प्रोफेसर वगैरह आपके पेपर नहीं ले रहे होते, आउटसोर्स किया जाता है उनको और उनसे पेपर लिया जाता है। तो कई बार टेबल पता चला कि आने में आधा घंटा हो गया, पेपर में डिले हो गए, तो वो दिक्कत है। इतने आप क्या करोगे, बेहतर है कि कैलकुलेटर पे फाइंड करके अपना आंसर उसी टाइम ओके कर लोगे। ठीक है, चलिए एक और सवाल देखते हैं। ये था सवाल नंबर वन। फॉर्मूला फॉर्मूला अभी चलो।